हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम अपने चैनल पर यूपी टेट 2021 के लिए evs कंप्लीट कर रहे हैं, जिसको हम एक बुक है यूथ कंपटीशन की, उससे कवर कर रहे हैं। आपका डे टू होगा। इसमें आज हम यूपी टेट 2017 का जो 15 अक्टूबर 2017 को एग्ज़ाम हुआ था, जिसमें 30 क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं, तो सारे क्वेश्चंस को हम इस बुक से विस्तार से करने वाले हैं। तो आप कंप्लीट वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि किस प्रकार के evs के क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में आते हैं और प्रेजेंट टाइम आप कौन सी तैयारी कर रहे हैं, मतलब कैसे तैयारी कर रहे हैं, कहाँ से तैयारी कर रहे हैं, जो तैयारी आप कर रहे हैं क्या वहाँ से क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, तो सब कुछ आपका अंदाज़ा लग जाएगा। तो ध्यान से देखिएगा वीडियो को। देखिए, पहला प्रश्न आपका दिया गया है कि संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को कब अपनाया, तो इसका आंसर है बी, संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को 24 जनवरी 1950 को अपनाया था। अब इसके एक्सप्लेनेशन को देखते हैं कि रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित राष्ट्रीय गान जनगण मन को संविधान सभा ने 24 जनवरी 1950 को अपनाया। यह सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को राष्ट्रीय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन, जब अध्यक्ष थे पंडित विशन नारायण दत्त, में गाया गया। इसके गायन का समय बावन सेकंड है। इसे रविन्द्रनाथ टैगोर ने 1912 ईस्वी में तत्वबोधिनी में भारत भाग्य विधाता शीर्षक से प्रकाशित किया था तथा 1919 में मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया के नाम से अंग्रेजी में अनुवाद किया गया। तो यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं, बन सकते हैं, तो इनको भी आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए क्या है कि पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है। फेमस क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर होगा आंसर डी, अजमेर में। देखिए, पुष्कर मेला राजस्थान में, राजस्थान के अजमेर में आयोजित किया जाता है। अजमेर में 11 किलोमीटर, जो अजमेर से 11 किलोमीटर दूर हिंदुओं का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल पुष्कर है। यहाँ पर ब्रह्मा का मंदिर है। यहाँ पर कार्तिक पूर्णिमा को मेला लगता है, जिसमें बड़ी संख्या में देशी विदेशी पर्यटक आते हैं। हजारों हिंदू लोग इस मेले में आते हैं और अपने को पवित्र करने के लिए पुष्कर झील में स्नान करते हैं। इस समय यहाँ पर पशु मेला आयोजित किया जाता है। हर साल कार्तिक महीने में लगने वाला पुष्कर ऊँट मेले ने इस जगह को दुनिया में अलग ही पहचान दे दी है। मेले के समय पुष्कर में कई राजधानी संस्कृतियों का मिलन सा देखने को मिलता है। तो काफ़ी अच्छा मेला लगता है, कभी मौका मिले तो ज़रूर देखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या है कि निम्नलिखित पराबैंगनी किरणों में से कौन सा अधिक हानिकारक है? Ultraviolet A, ultraviolet B, ultraviolet C या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर है आंसर सी, अल्ट्रावायलेट सी। अब देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन को। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणें हानिकारक होती हैं, आपको पता है।
सूर्य की पराबैंगनी किरणों को सामान्यतः उनके तरंग दैर्घ्य के आधार पर तीन वर्गों में बांट दिया गया है। एक तो अल्ट्रावायलेट ए, अल्ट्रावायलेट बी तथा अल्ट्रावायलेट सी। इन किरणों में अल्ट्रावायलेट सी जो हैं सबसे अधिक हानिकारक होती हैं, लेकिन ये किरणें पृथ्वी के धरातल तक नहीं पहुंच पाती हैं क्योंकि इनका अवशोषण ओजोन परत के द्वारा कर लिया जाता है। इसी की वजह से ओजोन परत में जो छिद्र हो रहा है तो काफ़ी समस्या भविष्य में हो सकती है, तो आप समझ सकते हो। आगे देखते हैं कि अल्ट्रावायलेट ए एवं अल्ट्रावायलेट बी किरणों का त्वचा पर हानिकारक प्रभाव पड़ता है। अल्ट्रावायलेट बी से जीवधारियों में निम्नलिखित प्रभाव पड़ते हैं, जैसे कि जीन में परिवर्तन, त्वचा कैंसर, प्रतिरक्षा तंत्र का कम होना, पौधों की वृद्धि में रुकावट, मोतियाबिंद तथा सनबर्न आदि। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा जैव मंडल का अजैविक घटक नहीं है? तो इसका आंसर सी होगा, प्रोटीन मृदा फास्फोरस कवक में जो कवक है वो जैव मंडल का अजैविक घटक नहीं है। यह अत्यंत महत्वपूर्ण जैविक घटक है जो प्रायः उत्पादक मतलब प्रोड्यूसर्स तथा उपभोक्ताओं के मृत्यु के पश्चात उनके शरीर का अपघटन करते हैं तथा इनसे निर्मित साधारण पदार्थों द्वारा अपना भोजन एवं ऊर्जा प्राप्त करते हैं। तो याद रखिएगा कि आपका जो कवक है एक जैविक घटक है, अजैविक घटक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए है कि गिरी शेर परियोजना अवस्थित है। तो गिर शेर परियोजना जो है दोस्तों वो आपकी गुजरात में है, आंसर ए सही हो जाएगा। एशियाई सिंहों का घर होम ऑफ एशियाटिक लायन की उपमा से प्रसिद्ध गिर अभ्यारण्य जिसे 1973 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया, तो ये ध्यान रखिएगा। गिर सिंह परियोजना केंद्र सरकार की मदद से प्रारंभ की गई। यह परियोजना गुजरात के जूनागढ़ जिले में स्थित है, इस बात पे भी ध्यान रखें आप। यह एकमात्र ऐसा उद्यान है जहां एशियाई शेर पाए जाते हैं। तो इतने एक्सप्लेनेशन से भी एक दो चीज़ें आपकी क्लियर हो गई, क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जैसे कि 1973 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था गिर अभ्यारण्य को, ये बात ध्यान रखिएगा। जूनागढ़ जिले में स्थित है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ से क्या आशय है? तो दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का जो फुल फॉर्म है आप इसको बोल सकते हो world wild life fund, option number C सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं कि गंगा नदी निकलती है, कहाँ से निकलती है? अरावली श्रेणी से, गंगोत्री ग्लेशियर से, या फिर लद्दाख ग्लेशियर से, या फिर मिलाप ग्लेशियर से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Gangotri glacier से गंगा निकलती है, ध्यान रखें। गंगा की लंबाई आपसे पूछी जाती है 25-25 किलोमीटर, इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी मुख्य रूप से प्रदूषण के मापन से संबंधित है?
तो भारत में जो आपकी एजेंसी है, ऑप्शन नंबर बी केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, ये मुख्य रूप से प्रदूषण के मापन से संबंधित है। जल एवं वायु प्रदूषण के मूल्यांकन, निगरानी एवं नियंत्रण के लिए केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एक शीर्षस्थ राष्ट्रीय संस्था है। यह बोर्ड जल, वायु और ध्वनि प्रदूषण से संबंधित समस्त सेवाओं की रोकथाम और नियंत्रण के लिए सलाह देता है तथा मंत्रालय को तकनीक सेवा प्रदान करता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि कोटोपेक्सी एक जागृत ज्वालामुखी है जो अवस्थित है। तो इसका राइट आंसर आंसर सी होगा एंडीज में। कोटोपैक्सी एक जागृत सक्रिय ज्वालामुखी है। यह विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है जो दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप के इक्वेडोर में एंडीज पर्वतमाला पर स्थित है। तो इसको ध्यान रखिए। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है? तो दोस्तों तिब्बत की जो सांगपो नदी है वो भारत में ब्रह्मपुत्र नाम से जानी जाती है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न की ओर देखते हैं कि घास भूमि क्षेत्र के परितंत्र की खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर के उपभोक्ता होते हैं। फिर से क्वेश्चन सुनिए कि घास भूमि क्षेत्र के परितंत्र की खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर के उपभोक्ता कौन होते हैं? तो वे होते हैं, आंसर बी किया गया है, मांसाहारी होते हैं। डिटेल देख लेते हैं कि घास भूमि क्षेत्र के परितंत्र की खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर के उपभोक्ता जो हो मांसाहारी होते हैं। घास स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला के जीवधारियों का क्रम देखिए। पहले घास उत्पादक, फिर टिड्डा प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, फिर मेढक द्वितीय उपभोक्ता, सर्प तृतीय उपभोक्ता, उसके बाद गिद्ध मांसाहारी। तो इस चित्र के माध्यम से आप देख सकते हो, ये देखिए घास उत्पादक यहाँ से जैसे ऐसे स्टार्ट हुआ, घास उत्पादक, ठीक है, फिर उसके बाद देखिए टिड्डा, फिर मेढक, फिर सांप, सांप के बाद गिद्ध, फिर उनको कवक। अब जब बाज मर जाएगा तो उसको कवक खा जाएगा, ठीक है, ये सिस्टम बनता है। अगला प्रश्न है कि वायुमंडल का प्रमुख स्तर जो पृथ्वी तल के नज़दीक है उसे क्या बोलते हैं? तो आंसर बी क्षोभ मंडल बोलते हैं। कह रहे हैं कि क्षोभ मंडल वायुमंडल का प्रमुख स्तर है जो पृथ्वी तल के नज़दीक है। यह मंडल जैवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि मौसम संबंधी सारी घटनाएं जैसे कोहरा, बादल, वर्षा, आंधी तूफान, मेघ गर्जन, पाला, ओस आदि इसी मंडल में घटित होती हैं। इसलिए इस मंडल में वायुयान उड़ाने की आदर्श दशा नहीं पाई जाती है। इस मंडल में तापमान ऊंचाई के साथ एक किलोमीटर पर 6.5 डिग्री सेल्सियस की दर से बढ़ जाता है। तो फिर से क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूँ कि वायुमंडल का प्रमुख स्तर जो पृथ्वी तल के नज़दीक है उसे क्या बोलते हो? क्षोभ मंडल बोलते हो, ध्यान रखिएगा।
जो जो प्रश्न आ रहे हैं देख लीजिए कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में evs से पूछे जाते हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य होते हैं? तो आपको पता होगा 5 स्थायी सदस्य होते हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद जो है वो संयुक्त राष्ट्र संघ का एक मुख्य अंग है और एक प्रकार से संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्यपालिका है। इसमें 15 सदस्य होते हैं, जिसमें से 10 अस्थायी होते हैं, बाकी 5 स्थायी सदस्य होते हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में जो 5 स्थायी सदस्य हैं वो कौन-कौन से हैं? अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन। तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है, तो ऑप्शन नंबर सी राजस्थान में है। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के अलवर में अवस्थित है। इसे 1958 में वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित किया गया। उन्नीस सौ उन्यासी में टाइगर रिजर्व के रूप में प्रोजेक्ट टाइगर में भी शामिल किया गया, तो इसे आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो आंसर बी, सूर्य का प्रकाश मुख्य स्रोत है। थोड़ा सा डिटेल देखते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य का प्रकाश है। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी के पारिस्थितिकी तंत्र की ऊर्जा का एकमात्र स्रोत है। यही पृथ्वी पर जीवन को संचालित करता है, अतः इसे पारिस्थितिकी तंत्र का प्रेरक बल भी कहते हैं। सूर्य से प्राप्त ऊर्जा सौर ऊर्जा कहलाती है, ये तो पता ही होगा। इस ऊर्जा की सहायता से हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं, साथ में कोशिकीय श्वसन करते हैं, जिसके फलस्वरूप ऊर्जा उत्पन्न होती है। सभी जीवों के लिए सूर्य से आने वाला प्रकाश सौर ऊर्जा ही ऊर्जा का अंतिम स्रोत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, एगमार्क का संबंध किससे है? तो दोस्तों जो एगमार्क का संबंध है वो गुणवत्ता से है, ऑप्शन नंबर ए। कह रहे हैं एगमार्क का संबंध गुणवत्ता से है। एगमार्क एक प्रमाणित चिन्ह है जो भारत में कृषि खाद्य उत्पाद पदार्थों पर लगाया जाता है। एगमार्क शुद्ध रूप से खाद्य पदार्थों से जुड़ा हुआ प्रमाण चिन्ह है जो खाद्य वस्तुओं की शुद्धता एवं गुणवत्ता को सुनिश्चित करता है। यह भारत सरकार के खाद्य मंत्रालय द्वारा दिया जाता है। इस मार्क को मिल जाने से विक्रेता को अपने उत्पाद की शुद्धता को प्रमाणित करने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती है। क्रेता इस मार्क को देखकर ही उत्पाद की गुणवत्ता और शुद्धता का विश्वास कर सकता है। आप समझ लीजिए, एक मार्क की वजह से आप चीज़ को खरीद सकते हो कि हाँ ये बिल्कुल शुद्ध है, और अगर ये मार्क जो प्रोवाइड कराता है और यही बेईमान निकल जाए तो फिर क्या होगा। तो लोगों को ईमानदार रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपनी पोस्ट के लिए, अपने काम के लिए ईमानदारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 17, आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सर्वाधिक है। देखिए आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सर्वाधिक कहाँ है? तो ये आपका पश्चिम बंगाल, में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं इसकी डिटेल क्या है। देखिए, भारत में गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदानी इलाकों तथा बांग्लादेश में पद्मा मेघना के मैदानी इलाकों में भूमिगत जल आर्सेनिक प्रदूषण से अत्यधिक ग्रस्त है। भारत के सात राज्यों पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश, असम, मणिपुर तथा छत्तीसगढ़ का एक राजनांदगांव में भूमिगत जल आर्सेनिक प्रदूषणों से प्रभावित है। इसमें पश्चिम बंगाल सर्वाधिक प्रभावित है। पश्चिम बंगाल के चार जिलों मुर्शिदाबाद, नदिया, उत्तरी एवं दक्षिणी 24 परगना में आर्सेनिक की मात्रा भूमिगत जल में मानक स्तर से अधिक पाई जागी पाई गई है। भारत में सर्वप्रथम उन्नीस सौ तिरासी में पश्चिम बंगाल में ही आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण का मामला सामने आया था। जल में आर्सेनिक की अधिकता से ब्लैक फुट नामक बीमारी हो जाती है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम कब पारित किया गया था? तो वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम 1972 में पारित किया गया था। इस अधिनियम में अवैध शिकार एवं व्यापार को रोकने के लिए जुर्माने एवं दंड का प्रावधान है। अगला प्रश्न है कि दूध से दही बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो दूध से दही बनाने की प्रक्रिया को किण्वन बोलते हैं। दूध में जो होता है इस स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस एवं लैक्टोबैसिलस लैक्टिस नामक जीवाणु पाए जाते हैं। ये जीवाणु दूध में पाए जाने वाले लैक्टोस शर्करा का किण्वन करके लैक्टिक अम्ल बनाते हैं, जिसके कारण दूध खट्टा हो जाता है। लैक्टिक अम्ल जीवाणु दूध में पाए जाने वाले केसीन नामक प्रोटीन की छोटी-छोटी बूंदों को एकत्रित करके दही जमाने में सहायता करते हैं। दूध को स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस तथा लैक्टोबैसिलस बुल्गेरिकस के द्वारा 40 से 60 डिग्री सेल्सियस तक जमा कर ईस्ट द्वारा आंशिक किण्वन कराया जाता है, जो पोषक पदार्थ दही प्राप्त होता है उसी से। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि किस देश के संविधान से मौलिक कर्तव्यों को लिया गया है? तो यूएसएसआर से लिया गया है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ध्रुव तारा कहा जाता है? तो देखिए, ध्रुव तारा उत्तरी तारे को कहा जाता है। जो तारा हमेशा उत्तर दिशा में चमकता है तथा उत्तरी ध्रुव के ठीक विपरीत स्थित होने के कारण एक ही दिशा में हमेशा दिखाई पड़ता है, उसे उत्तर उस धारा जो, जो तारा होता है उसे ध्रुव तारा कहते हैं। यह ध्रुव मत्स्य तारा समूह का एक भाग है तथा उत्तरी तारे को ध्रुव तारा कहा जाता है। अगला है कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर का आरंभ किया गया था, तो भारत में प्रोजेक्ट टाइगर का आरंभ 1973 में किया गया था। भारत में राष्ट्रीय पशु बाघ के संरक्षण के लिए भारत ने 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की थी। प्रोजेक्ट टाइगर पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा संचालित योजना है। यह उन राज्यों को सहायता प्रदान करता है जहां बाघ संरक्षण रिजर्व हैं। भारत में भी जो है उनचास टाइगर रिजर्व हैं, जिसमें उत्तराखंड का राजाजी टाइगर रिजर्व अड़तालीसवां तथा ओरेंग टाइगर रिजर्व उनचासवां है, जो असम में स्थित है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि फूलों की घाटी अवस्थित है। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम तथा उत्तराखंड में। तो फूलों की घाटी दो है दोस्तों, वो उत्तराखंड में है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, एक वयस्क मानव में कुल अस्थियों की संख्या कितनी होती है? तो जो एक वयस्क मानव होता है उसमें 206 अस्थियों की संख्या होती है, जबकि शिशु अवस्था में 300 अस्थियां पाई जाती हैं, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय जो है वो एम्स्टर्डम में स्थित है। 1971 में संस्था की स्थापना हुई। इस संस्था का उद्देश्य वैश्विक स्तर पर व्यक्तिगत और सामूहिक प्रयासों के जरिए पर्यावरण संरक्षण एवं विकास को प्रोत्साहन प्रदान करना है। ग्रीन पीस का मुख्यालय एम्स्टर्डम, नीदरलैंड में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, एलपीजी के संदर्भ में क्या सत्य नहीं है? पहला है कि यह एक स्वच्छ ईंधन है। दूसरा है कि यह उच्च ऊष्मीय मान का यह उच्च ऊष्मीय मान का है या नीले ज्वाला से जलने वाला है। तो ये तीनों सही हैं। चौथा ऑप्शन दिया गया है यह मीथेन उत्सर्जन करने वाला है, तो ये गलत है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा इसका आंसर। कह रहे हैं एलपीजी, जिसे आप लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस बोलते हो, एक प्राकृतिक गैस है या मुख्यतः प्रोपेन तथा ब्यूटेन हाइड्रोकार्बनों का मिश्रण है, ये ध्यान रखिएगा। इन्हीं हाइड्रोकार्बनों गैसों को द्रवीभूत कर सिलेंडरों में भरकर घरों में रसोई गैस के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। यह एक स्वच्छ ईंधन है जो गंध रहित होता है, अतः इसके रिसाव का पता लगाने के लिए ये भी देखिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक मतलब पॉइंट है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है कि एथिल मरकेप्टन का यूज किया जाता है, जिसकी वजह से हमें स्मेल आ जाती है। C two H five S H नामक पदार्थ मिला दिया जाता है एलपीजी में। एलपीजी गैस जो होती है वो उच्चतम ऊष्मीय मान की होती है, रखती है और यह नीले ज्वाला के साथ जलती है और यह सबसे जलती है, यह सबसे गर्म भाग होता है। अगला प्रश्न देखते हैं कि द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, प्रजातियों की उत्पत्ति एक रचना है, तो किसकी रचना है? तो चार्ल्स डार्विन की रचना है, ऑप्शन नंबर बी।
क्वेश्चन नंबर 29 की बात करते हैं, मकर रेखा है। देखिए मकर रेखा की बात कर रहा है, अगर कर्क रेखा की बात करता तो आप बताते अलग आंसर, मकर रेखा की बात कर रहा है तो इसका आंसर सी होगा, साढ़े तेईस साउथ में। कह रहे हैं भूमध्य रेखा के उत्तर में साढ़े तेईस अक्षांश को कर्क रेखा और दक्षिण में साढ़े तेईस अक्षांश को मकर रेखा कहते हैं। 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत होता है, इसे मकर संक्रांति कहते हैं। इस दिन दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन भी होता है। अगला प्रश्न है, लास्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय मुख्य अंतर्राष्ट्रीय जो न्यायालय है उसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये आपका हेग, नीदरलैंड हैग में स्थित है। याद रखिएगा इसकी स्थापना 3 अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस को की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के संविधान में 5 अध्याय तथा 70 अनुच्छेद हैं। तो आज का 2017 का पूरा पेपर ये था, 30 क्वेश्चन इस तरीके से पूछे गए थे। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि evs में किस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो उसी तरीके से तैयारी करते रहिए। पहले मैं आपको ये बुक कंप्लीट करा दूंगा, साथ में बहुत सारे क्वेश्चंस मैं evs के रिलेटेड अपने चैनल पर कराने वाला हूं। तो आप मेरे चैनल से अभी जुड़े नहीं हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। साथ में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है टेलीग्राम चैनल का, वहां से ऐड हो जाइए। कई सारी पीडीएफ की हेल्प डेली आपको यूपी टेट के लिए मिलती रहेगी, मैथ्स साइंस सब कुछ। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों, धन्यवाद।